और जम्शेकपूर में लॉक्डाउन 4 के गाइडलाइन से कारोबारी जो हैं वो मायूस हैं। नए गाइडलाइन्स में शेहरी शेत्रों में कोई बदलाव नहीं दीख रहा है। ऐसे में साक्षी बाजार के कपड़ा वैवसाई सरकार से कपड़ा दुकान खोले की ज्यासत देनी की गोहार लगा रहे हैं। आपको बताएं कि साक्षी बाजार का ज्यासा लिया है सही होगे आने अमरता ने। लॉकडाउनफोर में कई रियायते दी गई है, लेकिन जुम्शेत्र में इसका खासा असर इसलिए नहीं है कि लोग अभी ठीक शे कमज़ नहीं पा रहे हैं और उसकी डीटेल में जाना चाहते हैं क्योंकि क्या होता है कि आप निकल गए घर से कि हाँ हमें ये रियायत मिली है कि हम प्राइवेट आफिस खोल सकते हैं लेकिन आप पुलीस को क्या समझाएंगे तो ये एक जो कम्मिनिकेशन गैप है और तारतमिता का भावे इसका खामियाजा लोगों को भुगतना पड़ रहा है हम आपको मिलाना चाहेंगे एक युवक से जो बताएगा अपनी परिशानी कि किस तरह से छूट दी गई कि एसी या फिर जो मैकैनिक है इसी मैकैनिक उनको छूट दी गई कि वो कस्टमर राजी है तो जा सकते लेकिन वो प्रूफ कैसे करेंगे और उसका खामियाजा क्या होता है बताएगे आपके साथ क्या नाम है गुलजार अलम क्या हुआ था आपके साथ बताएगे मैं काम करने जार थारीतपूर तो वहां के वह रूभिलब बोली मुझे पास कि नहीं मैं आपके सारफ सी मसमनेया थी फिर से बात कर लो और लोड़स मैं समान कर देंगे है इस एसी लाफ चूल है कि दिया जाए जाएगे गंटा पांच गंटा जो भी दिया जाए ताकि हम लोग जो है मेरा फैमिली बिहार में है हम अकेला यहां पर रेंड में रहते हैं और अठारे सो रूम का किराया है यह लोगडाउन में जो है मैं तीन मैंना सुप्टा पे नहीं किया हूं माकानमाली कभी भी मुझे भगा सरकार से यह निवेदन है कि चोटे बड़े जितने वैपार यह बहुत जादा ही दिकत हो रही है क्योंकि एक महिना दो महिना लगबक तीन महिने हो गए हैं उसमें क्या है वैपार जो आप लोगों ने बंद कि उसमें हमारे सब मेंटेंस वेगरा सब कुछ ही लिया है लियायत नहीं मिल रही है और जो रियायते हैं वो शेहरी शेत्रों से बाहर शेत्रों के लिए चंद कुछ जो दफतर जो है जो प्राइवेट दफतर हैं वो धिरे- DVD खुड रहें नहीं तो यह सारी जो पिडाएं हैं वेवसाईयों की हैं वो वाजीब हैं अपनी जगह पर और वो सरकार से यही गुहार लगा रहे हैं कि सोसल डिस्टेंसिंग का पालन सुनिशित करते वे धीरे-धीरे उन्हें भी खोलने की इजाज़त दी जाये ताकि उनकी जिंदगी जो है पटरी परार सक कैमरा परसर नन्वर के साथ हर्मी अम्रीता न्यूज 11 जमशेगपुर